हेलो दोस्तों, welcome to Uttarakhand GK very easy tricks. तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी अपडेट है दोस्तों, क्योंकि इस जो वीडियो से है ये तो क्लियर हो जाता है कि उत्तराखंड पुलिस की भर्ती आ जाएगी मार्च लास्ट लास्ट तक। अभी कुछ टाइम पहले ही आप लोगों ने देखा होगा दोस्तों कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत जी ने पुलिस भर्ती के करीबन करीब 1500 से ज़्यादा पदों पर भर्ती प्रस्ताव को मोहर लगा दी थी, यानी कि उसकी वैकेंसियां प्रस्तावित कर दी थी। और इसमें एक रोड़ा आ रहा था सामने, वो था दोस्तों पदोन्नति को लेकर। देखिए हाल ही में पुलिस विभाग में पदोन्नति होनी थी और कुछ लोगों की पदोन्नति हो भी गई थी, लेकिन आरक्षण का जो क्राइटेरिया था इसकी वजह से क्या हुआ था, ओवरऑल जो कंप्लीट पदोन्नति थी वह नहीं हो पाई थी। ठीक है, तो यहां से सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट का अभी हाल ही में डिसीजन आया है दोस्तों कि पदोन्नति यानी कि प्रमोशन में आरक्षण को खत्म कर दिया गया है। यानी कि अगर प्रमोशन डिपार्टमेंट बेस पे प्रमोशन होता है तो उसमें आरक्षण मान्य नहीं होगा, जबकि जो उनका टाइम पीरियड है, टाइम पीरियड के हिसाब से या उनके परफॉर्मेंस के हिसाब से प्रमोशन होगा। तो उसी के रिगार्डिंगली एक खबर है दोस्तों, एक खबर है इसमें जो कि है उत्तराखण्डपुलिसभर्ती के रिगार्डिंग, यानी कि उत्तराखण्डपुलिसभर्ती। और दोस्तों एक जाहिर सी बात है कि आप लोगों की छः माह की ट्रेनिंग कराई जाएगी जल्द, और जो कुंभ होना है 2022 के लिए उसके लिए व्यवस्था करनी है 1700 के आसपास पुलिस कर्मचारियों की। इसी के साथ साथ उत्तराखंड में L.T शिक्षक भर्ती, ठीक है, L.T शिक्षक भर्ती के रिगार्डिंगली भी ये आपकी न्यूज रहने वाली है। तो सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों हम प्रमोशन जो पुलिस भर्ती के रिगार्डिंगली है उसके बारे में। तो देखिए आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि प्रमोशन में आरक्षण पर पुलिस मतलब पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पुलिस विभाग में करीब 1000 कांस्टेबलों के प्रमोशन का रास्ता खुल गया है। इसके करीब 1700 सिपाहियों की भर्ती का रास्ता साफ हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों इंस्पेक्टरों के छियानवे पदों पर भी प्रमोशन जल्द होने के कारण दरोगा के पद भी खाली होंगे। तो हो सकता है आने वाले समय में sub inspector, Uttarakhand police sub inspector की वैकेंसियां भी आ जाए। अभी करीब 1000 कांस्टेबलों के हेड कांस्टेबल बनने में पदोन्नति में आरक्षण का मसला बाधक बना हुआ था, जिस कारण पुलिस मुख्यालय पदोन्नति नहीं कर पा रहा था। और देखिए दोस्तों 2018 लास्ट से प्रमोशन के चक्कर में उलझा पड़ा था उत्तराखण्डपुलिस का मामला, जो कि आप सुप्रीम कोर्ट के आरक्षण पर डिसीजन के बाद क्लियर हो गया है। इसी के चलते करीब 1700 सिपाहियों की भर्ती नहीं हो पा रही थी, लेकिन अब मुख्यालय जल्द प्रमोशन कर भर्तियां शुरू करेगा। और सूत्रों ने बताया है कि आगामी कुंभ में बड़ी संख्या में पुलिसकर्मियों की जरूरत को देखते हुए जल्द ही भर्तियां की जाएंगी, ताकि उनकी छह माह की ट्रेनिंग के बाद आगे की ट्रेनिंग कुंभ ड्यूटी में करवाई जाए। तो देखिए दोस्तों आपकी ट्रेनिंग भी छह माह की होगी, तो हो सकता है कि मार्च तक या मार्च लास्ट तक उत्तराखण्डपुलिस की वैकेंसी आपकी आपको ग्राउंड पर देखने को मिल जाए। और साथ ही दोस्तों जून जुलाई तक इसके फिजिकल भी कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है, जून जुलाई तक फिजिकल हो गए, जल्द से जल्द इसकी प्रोसेस को कंप्लीट कर देगा उत्तराखण्डपुलिस विभाग और पेपर कराएगा इसमें उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग। और इसी के साथ साथ में छह महीने की ट्रेनिंग के बाद आप लोगों की जो एक्स्ट्रा जो ट्रेनिंग होगी वह कुंभ माह में ही, जो कुंभ मेला लगने वाला है दो हज़ार इक्कीस में उसमें ही कराई जाएगी, ठीक है। तो देखिए वही सब चीज़ें यहाँ पे आप लोगों को अपनी तैयारी जारी रखनी है दोस्तों। अगर आप पुलिस की तैयारी करना चाहते हैं तो आपको अपनी तैयारी जारी करते हुए चलनी है। अगली बात है दोस्तों L.T शिक्षक भर्ती की, ठीक है। तो राज्य में देखिए शिक्षकों की नई भर्ती की राह भी खुली, यानी कि L.T की जो आपकी 1200 वैकेंसी जानी थी उसमें भी कुछ आपका प्रमोशन का शेड्यूल बना हुआ था, प्रमोशन के चक्कर में कुछ पोस्टर्स में दिक्कत हो रही थी, तो वह भी आपको जल्द ही ग्राउंड पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसी के साथ साथ L.T की अन्य पोस्टें भी आएंगी, क्योंकि L.T से प्रवक्ता में प्रमोशन होना है बहुत सारे लोगों का। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि तीन हज़ार एक सौ उनचास L.T शिक्षकों का दोस्तों प्रवक्ता के पद पर प्रमोशन होगा। उन्नीस सौ उनचास की प्रमोशन प्रक्रिया पर हो चुका है आदेश, ठीक है। और 1200 L.T शिक्षकों का ब्यौरा तैयार है और आयोग को भेजा जाना है, ठीक है। और 1200 L.T की पोस्टेज पे आपकी वैकेंसी निकलनी है, ठीक है। और वर्तमान में ये प्रमोशन या पदोन्नति को लेकर अटकी हुई थी, लेकिन अब जल्द ही आपको L.T की भर्ती भी देखने को मिलेगी, ठीक है। इसी के साथ 2001 से पहले सभी वरिष्ठ L.T प्रवक्ताओं को मिलेगा हेडमास्टर प्रमोशन में मौका। तो देखिए सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के बाद बहुत हद तक काफ़ी सारी भर्तियां जो अटकी हुई थी शिक्षा विभाग में या शिक्षकों की भर्ती या फिर हमारी उत्तराखण्ड पुलिस की भर्ती, तो वहां पर आसानी से आ जाएगी वो भर्ती दोस्तों। और उत्तराखण्ड पुलिस तो आने ही वाली है, क्योंकि एक कंप्लीटली काफ़ी रिक्वायरमेंट है उत्तराखण्ड पुलिस की हमारे गवर्नमेंट को दोस्तों, क्योंकि कुंभ मेला आयोजित होने वाला है दो हज़ार इक्कीस में, तो उसके रिगार्डिंगली काफ़ी तैयारियां चल रही हैं दोस्तों। और इसी के साथ साथ दोस्तों हमारा उत्तराखंड का ऑनलाइन क्लास चल रहा है जो कि एक मार्च से आपका स्टार्ट होने वाला है। इसमें आपको उत्तराखंड दोस्तों डिटेल्स में पढ़ाई जाएगी। उत्तराखंड के सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स, भले ही वो उत्तराखण्ड पुलिस हो, वीडीओ हो, वीपीडीओ हो, क्लर्क हो, सहायक या कनिष्ठ जो हमारा जो क्लर्क होता है, वैयक्तिक सहायक, कनिष्ठ सहायक, जितनी भी पोस्टें उत्तराखंड में आती हैं दोस्तों, सभी के लिए आपका उत्तराखंड का एक कोर्स काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि 40 मार्क्स की उत्तराखंड पूछी जाती है। तो एक मार्च से कोर्स स्टार्ट होने वाला है और अगर आप लोगों को रजिस्ट्रेशन कराना है तो आप इन नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि 40 मार्क्स दोस्तों काफ़ी उत्तराखंड का काफ़ी मार्जिन माना जाता है उत्तराखंड के एग्जाम्स में। इसी कारण आपका एक कोर्स रहेगा, आपकी फीस रहेगी, इसमें पाँच से छः महीने का कोर्स रहेगा और पच्चीस सौ की फीस रहेगी, ठीक है। तो हम इसे मार्च में इसलिए स्टार्ट कर रहे हैं दोस्तों क्योंकि इसी टाइम पर पुलिस की भर्ती आने वाली है, वीडियो वीपीडीओ की भर्ती आने वाली है, जिसका पेपर चार या पाँच माह में आयोग के द्वारा करवा दिया जाएगा, ठीक है। तो इसी कारण हम एक मार्च से बैच स्टार्ट कर रहे हैं ताकि आप लोगों का आने वाले समय में अगस्त सितंबर तक कोर्स कंप्लीट हो जाए और आप आसानी से इन पेपरों में क्वालिफाई कर पाएँ। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching this video, see you next time.